Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपने Rural Development चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। Rural Development का मतलब मैं आप सबको पढ़ा चुकी थी, यानी कि डेवलपमेंट करना रूरल एरियाज में सोशली और इकोनॉमिकली दोनों तरीके से, उसे Rural Development कहते हैं। अब सोशली भी कर ली डेवलपमेंट और इकोनॉमिकली यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर पर, लेकिन वो कब पॉसिबल हो पाती है गाइस? जब हम अपने जो भी गांव के स्तर पर समस्या है उसको सुलझा दे, तभी तो वहाँ डेवलपमेंट करेंगे। और गांव में सबसे बड़ी समस्या जो है वो है Rural credit की। आपने बहुत बार न्यूज़ में देखा होगा गाइस कि बहुत सारे किसान जो है वो आत्महत्या कर लेते हैं। किस वजह से? फाइनेंस की कमी की वजह से ना, और उधार में इतने ज़्यादा फंस जाते हैं कि एट लास्ट उन्हें ये कदम उठाना पड़ता है कि वो आत्महत्या कर लेते हैं, जो कि एक बहुत ही दुखद हम लोगों के लिए न्यूज़ होती है। लेकिन एक घर का इंसान चला जाता है, हम लोग तो उसे न्यूज़ कहते हैं, बट एक घर का इंसान चला जाता है। तो ये समस्या गांव में बहुत ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि वहाँ पर जो खेती करने का समय होता है गाइज, और जो आप बोते हो यानी कि जब बीज बोए जाते हैं, जो लोग गांव में रहते हैं वो इस चीज़ को बहुत अच्छी तरह समझते हैं कि जब हम लोग गांव में रहते हैं गाइज, तो जो बीज बोने का समय है और फसल कट के पैसे आने के समय में एक बड़ा टाइम गैप होता है। और उस टाइम गैप के लिए, उस समय पर घर चलाने के लिए, शादी करने के लिए बच्चों की और अपने ज़रूरतें पूरी करने के लिए इंसान उधार लेता है, जिसे हम क्रेडिट कहते हैं। उधार का मतलब क्रेडिट होता है। लेकिन उस उधार के जाल में फंसते चले जाते हैं और एट लास्ट किसान को और कोई रास्ता नहीं नज़र आता और वो आत्महत्या कर लेता है, जो कि बहुत ही गलत है। लेकिन उस समय उसकी क्या सिचुएशन है हम नहीं बता सकते, जाहिर कर सकते, लेकिन बहुत ही ज़्यादा दुखद बात है कि हमारे देश में ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा होती हैं। अब उसको ठीक करने के लिए सरकार ने काफ़ी प्रयास करे हैं। क्या प्रयास करे हैं गाइस वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार आए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें फॉर न्यू वीडियोस, एंड आप अपने डाउट मेरे से यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। अब गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो क्या हुआ, जब एक किसान को पता है कि पैसे की ज़रूरत आनी है, है ना, उस बंदे को पता था, क्योंकि जो ये टाइम गैप है, जब उसके पास पैसा आएगा, एक तो जो खेती करेगा उसके बाद जब वो मनी में कन्वर्ट होगा तो ये टाइम गैप काफ़ी ज़्यादा होता है, और इस समय पर घर तो हमें चलाना ही चलाना है और उसके लिए पैसा चाहिए। तो वो सबसे पहला जो उसे एक जगह नज़र आती है जहाँ से उसे पैसा मिल सकता है, एक रास्ता जो नज़र आता है वो होता है नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज, यानी कि अपने आसपास, अपने रिश्तेदार, मनी लेंडर्स, ये सब। और एक रास्ता होता है जो उसे थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा लगता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर काफ़ी कागजी कार्यवाही करी जाती है, that is called institutional sources, जहाँ बैंक आ जाते हैं।
जो कि सरकार की तरफ से होता है, ठीक है। अब गाइस देखो होता क्या है, सबसे पहले जब भी किसी को नीड होती है तो वो अपने आसपास देखता है इंस्टीट्यू नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज को कि यार कागज वगैरह का पचड़ा ना हो, प्रूफ वगैरह ना दिखाने पड़े, हमें उधार मिल जाए। इसमें सबसे पहले आते हैं मनी लेंडर्स। मनी लेंडर्स कौन होते हैं गाइस? आपने देखा होगा जो पूंजी लोग, पूंजी मतलब मनी लेंडर्स जो होते हैं, पूंजीपति जिन्हें बोला जाता है गाँव में, वो उधार दिया करते हैं, ज़्यादा पैसे होते हैं और वो उधार बांटते हैं। लेकिन इनकी खासियत क्या है कि ये high rate of interest charge करते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा अमाउंट ये लोग इंटरेस्ट का चार्ज करते हैं, जिसकी वजह से जो एक किसान जो लोन लेता है वो लोन के पैसे तो चुका नहीं पाता क्योंकि इंटरेस्ट इतना लगता है, और इंटरेस्ट लगते लगते इतना हो जाता है गाइस कि वो इंटरेस्ट को पे करने के लिए भी लोन लेता है। क्या करता है, इंटरेस्ट को पे करने के लिए भी लोन लेता है, और जिसकी वजह से वो फंस जाता है एक डेट ट्रैप में। क्या बोलते हैं इसे? डेट ट्रैप, यानी कि आपने उधार लिया था, अब उधार को चुकाने के लिए फिर उधार ले रहे हो, that is called debt trap. वो डेट ट्रैप में फंस जाता है और यही वजह होती है कि उन लोगों को आत्महत्या तक करनी पड़ जाती है। तो सबसे पहला उधार कहाँ से मिला? मनी लेंडर से। दूसरा रिलेटिव से। रिलेटिव से तो आसपास हम अपने उधार मांगते हैं कि भाई रिलेटिव्स दे देंगे, बट आज के टाइम में आपको पता है रिलेटिव्स कैसे, कोई उधार नहीं देता और देना भी नहीं चाहिए क्योंकि वापस नहीं मिलता। लेकिन वहाँ पर उनको नज़र आते हैं दूसरे रिलेटिव्स, उनसे उधार लिया जाता है। ये लोग जनरली रिलेटिव्स जो होते हैं अगर हेल्प करते हैं एक दूसरे की तो इंटरेस्ट नहीं चार्ज करते हैं ना, दे देते हैं कि मदद के तौर पर। लेकिन आजकल का समय बदल गया है। थर्ड होते हैं guys traders and commission agent. गाँव में ट्रेडर्स जो है वहाँ के जो कमीशन एजेंट है, जो वहाँ पे व्यापार कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, वो लोग भी किसानों को उधार देते हैं, लेकिन इनकी भी खासियत ये है कि इंटरेस्ट रेट ये भी ज़्यादा चार्ज करते हैं। चौथा उन्हें नज़र आता है रिच लैंडलॉर्ड्स, यानी कि जहाँ पे वो काम कर रहे हैं, जो जिनकी वो ज़मीनें हैं वहाँ पर, या बहुत अमीर जो लोग हैं वहाँ पे, उनसे उधार लेना। अब उनसे उधार लेने पर भी बात वही पड़ती है कि इंटरेस्ट रेट काफ़ी ज़्यादा ये लोग चार्ज करते हैं। तो ये तो आसपास के लोग हो गए जिनसे वो उधार लेते हैं। अब हम बात करते करते हैं इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज का। इंस्टीट्यूशनल यानी कि जो कि एक तरीके से लीगली गवर्नमेंट ने बनाए हैं गाइस इंस्टीट्यूशंस जिनसे उधार लिया जा सकता है। तो सबसे पहले आते हैं कोऑपरेटिव क्रेडिट। जब गवर्नमेंट को पता चला कि ये सब चीज़ें हो रही हैं और बहुत सारी नेगेटिव इफेक्ट हो रहे हैं इस चीज़ के, तो गवर्नमेंट ने अपने कदम उठाए। गवर्नमेंट ने सबसे पहला गाइस कोऑपरेटिव क्रेडिट में भी एक फॉर्मल तरीके से लोन देने की बात करी गई, जिसमें इंटरेस्ट रेट जो था वो लो रखा गया था, क्योंकि हमें पता था कि यहाँ का नेगेटिव इफेक्ट क्या है, इंटरेस्ट रेट बहुत हाई है। तो अभी हमें जो ऑप्शन देना था, यानी कि गवर्नमेंट ने जो ऑप्शन देना था उसमें इंटरेस्ट रेट लो रखा उसने। सेकंड, उसने लैंड डेवलपमेंट बैंक बनाए। लैंड डेवलपमेंट बैंक बेसिकली क्या होते हैं गाइस, जो लैंड के लिए लोन प्रोवाइड करते हैं या लैंड को गिरवी रखकर लोन प्रोवाइड करते हैं। तो ये बेसिकली लैंड को फोकस ओरिएंटेड बैंक होते हैं जो जैसे ज़मीन को अगर आपको दोबारा से सही उपजाऊ बनाना है उसके लिए आपको लोन चाहिए क्योंकि ज़मीन भी बंजर हो जाती है, तो उन सब के लिए एक बैंक आया लैंड डेवलपमेंट बैंक, यहाँ से उधार ले सकते थे। थर्ड ऑप्शन गवर्नमेंट ने दिया commercial bank credit. Commercial bank आज के टाइम में तो हर जगह आपको दिख जाएंगे। यहाँ से हम लोग, ये भी सेम इनका काम था, उधार देना एग्रीकल्चर पर्पस के लिए, ठीक है, और इंटरेस्ट रेट यहाँ पर भी लो था। फोर्थ है गाइस हमारे regional rural bank. Regional rural bank क्या होता है, जैसे कि बहुत जगह ऐसी होती है गांव की जहाँ पर बैंक अवेलेबल नहीं है, जहाँ पे बैंक नहीं पहुँच सकते, वहाँ पर रीजनल रूरल बैंक खोले गए। रीजनली उन जगहों पर गांव में बैंक खोले गए ताकि हमारे जो किसान लोग थे उन लोगों की मदद मिल सके, उनको पैसा मिल सके लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, कि उन्हें बाहर से हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन लेने की नीड ना पड़े, तो इसलिए रीजनल रूरल बैंक ओपन करे गए, ठीक है। कहाँ पर? रीजनल वाइज, रीजनल होती है जगह, जगह वाइज जहाँ पर बैंक नहीं खुल रखे थे, जहाँ पे बैंक फैसिलिटी नहीं थी। इसके अलावा गवर्नमेंट भी गाइस समय समय पर लोन देती है या हेल्प करती है। कैसे? जब भी सूखा पड़ जाता है या बाढ़ आ जाती है तो आपने सुना होगा गवर्नमेंट ने इतनी मदद करी, और गवर्नमेंट उस समय लोन भी देती है जिसे तकावी लोन कहते हैं, तो गवर्नमेंट भी लोन देती है उस समय पर, तो गवर्नमेंट भी खुद कूद कूद कर आई वहाँ पर। उसके बाद आते हैं नबार्ड। नबार्ड के बारे में तो आप लोगों ने सुना ही होगा। नबार्ड जो है guys that is the main apex bank कहा जाता है। जैसे हमारा आर बी आई जो है मेन बैंक होता है, ऐसी नबार्ड को गाइस एपेक्स बैंक कहा जाता है, मेन बॉडी है। यही सारे रीजनल बैंक्स को, रूरल बैंक को, जितने गांव में बैंक है ना जो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए, ये संभाल रहे हैं। नबार्ड की फुल फॉर्म क्या होती है? National Bank for Agriculture and Rural Development. National, N A for national, B for bank for agriculture rural development. ये नाइनटीन एटी टू में आया था गाइस, और इसका मेन पर्पस बैंकों के ऊपर ये बैंक है, ये इन सारे बैंकों के ऊपर ये बैंक है जो पूरा कंट्रोल करके रखता है और सारी चीज़ें रेगुलेट करता है एग्रीकल्चर से रिलेटेड बैंकों की, ठीक है। इसके बाद आया guys S H G, that is called self help group for micro finance. इसमें क्या था गाइस, मतलब बेसिकली जैसे कई लोग हैं जो लोन लेना प्रेफर नहीं करते या बैंक जाना इतना पचड़े में पड़ना पसंद नहीं करते, तो उनके लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप था। इसमें क्या था, चार पांच लोग आपस में मिलते थे, ठीक है, आपस में थोड़े थोड़े पैसे कंट्रीब्यूट करे, पैसे हो गए, चलो इसको दे दो, ये बिजनेस कर लेगा, तो ये करा जाता था। इसके पास वो पैसा आ जाता था, ये बिजनेस करता था और फिर ये पैसा इन लोगों को चुका दिया करता था। और अगर कुछ पैसे की कमी होती थी तो इसे बैंक से फाइनेंस भी कराया जा सकता है।
तो ये डिफरेंट डिफरेंट जो है स्कीम्स हमारी गवर्नमेंट लेके आई थी बैंकों के रूप में गाइस, ताकि हमारे यहाँ पर जो बैंक में सबसे बड़ा ड्रॉबैक आ रखा था, जो Rural credit में ड्रॉबैक आ रखा था, उसको दूर किया जा सके, तो इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज लेके आई थी। I hope आप लोगों को समझ आए होंगे, और अगर कुछ भी चीज़ें गाइस जो नहीं समझ आई तो आप इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey पूछ सकते हो। और ये था गाइस इस चैप्टर इस चैप्टर में इस टॉपिक में। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना। Thank you.